काफी घवराहात हैं, और ये मान के बएठ रहे हैं कि उहार रहे हैं, ये चार सो चार सो कि ये बात कर रहे हैं, ये घवराहात में कर रहे हैं बात, लोगों को दिमराइज करने के लिए, और लगातार इनके नेता, इनके पार्टी के नेता, ये बोल रहे हैं खुला मखुला, समिधान को बदलने हैं, यह बाबा साब का बनाया हुआ समिधान है, कोय अर्योग रोबाबा का बनाया हुआ नहीं है, क्यों भी कोशिस करेगा समिधान को बदलने के लिए, देश की गरीब पिश्री और दरिट जंता आख निकाल लेगी इनका, और खबरदार अगर इस तरह क रहा जो रहा तो बनाया होगे समेधान को बदलने का कुछback के देश के जंता माफ नहीं करेगे चालेट नहीं करेगे और ये घबराहाट में बोल रहें सिधा ये देश में चाहते हैं इज साषं लाना नहीhew लाना जाहते हैं समीधान का बदलने का मतलब लोगतंत्र को बदलना और लोगतंत्र को बदलने का मतलब है कि ये कि तेस में जनतंत्र कायम करना नहीं चाहते लोगतंत्र को खतम करके अधितना साही की तरफ जा रहे हैं स्लिफ रहा हैं कि मतलब 2029 में इतना बहुमत आयेगा क्यों कोगी मिद बढ़ से कहा हुआ सुनधान बढ़ देगी हुए कि सुनम हैmam को मफमत आ रहा है महमत दिग को मुहमत मांग रहा है आरक्षन को समिख्षा करना की बात की थी और देश की जनता ने धरितों ने इस बात को पूरा उन्सके इरादे को नस्ताबूद किया वही हारलिन का होने वाला है को लेकिन बी जेपी गेता परधान मंधरी मोदी हैं कि अ कुछ मिदान बदनने की बात एक है ने इन eldestायीक नेकर रहता जो अब ज इस बात के लिए बहुमत आपको, अब चलिए, बहुमत का समझ गया, देश आपको पाचान लिया है, आपके लोगों को पाचान चुका है, और इसको दुबारा ये गल्ती लोग करने वाले नहीं हैं, आप और जो लोग इस सर से कोशिश कर रहे हैं, देश की जनता, दलित जन करने वाली जनता है, इनका आँख निकाल लगी ऐसे लोगों को, खबरदार इस तर का हिमत किया थो, अब चार सो की बात कर रहे हैं, निती जी, आफे माफी भी मांग रहे हैं, माफी भी मांगते हैं, निती सुक्मार, स्वरी स्वरी गल्ती हो गए,